हेलो दोस्तों स्वागत है आपका मेरी चैनल मिस्टर एर टॉक में दोस्तों मेरा नाम है अंकीत और आज हम बात करेंगे आप किसी भी एप्लिकेशन को इंस्टॉल किये बीना वाट्सअप में जो फॉन्ट है उसकी स्टाइल को चेंज कैसे कर सकते हो तो वो मैं आपको यहां पर पूरी डीटेल बताऊंगा टोटल वाट्सअप में जो चार तरीके से आप फॉन्ट अलग-अलग स्टाइल के आप सेंड कर सकते हो तो कैसे करना है वह यहां पर आपको दिखाऊंगा पूरा वीडियो तो सबसे पहले आप मेरे वीडियो को लाइक कर ले यह वाला जो फॉन्ट है वो रेगुलर फॉन्ट है अभी मैं यहां पर अलग स्टाइल से फॉन्ट को सेंड करता हूं तो यहां पर मैं सेम वही लिखते था हूं और यहां पर आपको क्या करना है symbol में चले जाना है और symbol में यहां पर last में आपको star करना है और first में आपको star करना है और यह send कर देना है तो देखो यहां पर जो पहला word था उससे यह ज्यादा bold हो चुका है तो अभी दूसरी style में आपको यहां पे दिखाता हूं दूसरी style तो मैं यहां पे फिर से वही में font यहां पे लिखता हूं और अभी यहां पे आपको क्या करना है symbol में जाना है फिर से यहां पे underscore कर देना है last में और first में underscore कर देना है उसको send कर देना है तो यह वाला भी font एक अलग type का font होगा है तो अभी तीसरा जो style है वो मैं आपको यहां पर दिखाता हूँ यहां पर आपको वही में वापिस लिख देता हूँ और यहां पर आपको symbol में जोना है तो यहां पर देखो उपर वाला जो symbol है वो आपको select करना है first में last में सब में एक ही चीज रहेगी first और last में आपको same ही symbol यहां पर यूज करना है और फिर से send कर देना है तो यहां पर देखो यह उपर वाला जो symbol है यह वाला यहां पर तीन बार इसको symbol को add करना है यहां पर आगे तीन बार करता है तो इसको send कर दो तो देखो यहां पर आपको what's up कि अलग-अलग अलग-अलग what's up style यहां पर आपको मिल जाएगी तो आप किसी भी style को use करके आप पूरा what's up message send कर सकते हो आप पहले पूरा WhatsApp एक बार आप कोई भी मैसेज राइट कर लो उसके बाद आप फर्स्ट में और लास्ट में यह वाली इफेक्ट देदो तो यह आसानी से आपका तो आपका पूरा का पूरा जो मैसेज है वो अलग स्टाइल में चेंज हुझाएगा तो दोस्तों वीडियो आपक को मिले थैंक्स फोर वाचिंग